ये देखिए फूली फूली खस्ता मटर की कचौरी बहुत ही आसान तरीके से, ना आटा गूंथना होगा, ना बेलना होगा और ना ही फटने का टेंशन। इसके लिए हमने यहाँ पर दो कप मटर को थोड़ा सा क्रश कर लिया है। कढ़ाई में तेल डालेंगे, थोड़ी सी राई डाल देते हैं, जीरा डाल देते हैं, साबुत धनिया, कटे हुई हरी मिर्च और क्रश किया हुआ अदरक डाल के भून लेंगे। अब हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा बेसन। जब बेसन बढ़िया से भून जाए तो क्रश की हुई मटर डालकर इसे भी कुछ देर चला लेंगे। लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक, अमचूर पाउडर डालकर बढ़िया से मिक्स करेंगे और डाल देते हैं बारीक कट की हुई धनिया पत्ती। फिलिंग तैयार है। अब दो कप पानी में थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा तेल और एक कप सूजी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर कर और तब तक पकाएँगे जब तक कि डो के फॉर्म में नहीं आ जाती। गैस का फ्लेम ऑफ़ करने के बाद दो मिनट के लिए कवर कर देंगे, मसल कर चिकना कर लेते हैं। चलिए अब हम यहाँ पर कचौरियाँ बनाना शुरू करते हैं। तो है ना फ्रेंड्स, बहुत ही आसान तरीका, गर्मा गर्म तेल में हाई फ्लेम पे इन्हें फ्राई करेंगे। लीजिए फुली फुली खस्ता कचौरियाँ बनकर तैयार।